नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं हिंद भूमी न्यूज नेटवर्ट क्याने एच वी एने पॉाइंटरी गाओं की एक तेकड़ा महिला एक पत्रोटा था ने पहुँची महिलाओं ने बिजली कंप्पनी के बिजली कंप्पनी के खिलाफ अपराद दर्ग करने के लिए ज्यापन दिया है महिलाओं ने बिजली कंप्पनी के खिलाफ नारे बाजी भी की उसके बाद बीजिये मंगपुल मिस्रा ने धमकी दी थी कि ऐसी बिजली कटवाऊंगा कि जीवन भर अंधेरे में रहेगा पूरा परिवार ये धमकी उस परिवार के लिए थी जिस परिवार द्वारा मारपीट की गई थी अब आपको बताते हैं कि आखिर मारपीट हुई क्यों मारपीट के पीछे बड़ा तारण है तरफल बिजली दिल का बकाया बसूली करमे वाले करमचारी रंगदारी से बसूली करते हैं रंगदारी से बसूली का ऐसा ही एक मामला सनीबात फ़ांटी दाओं में हुआ था यहां बिजली कंपनी के आउट्सोर्स करमचारी सचिन पटेल ने एक भुजूर्ग वोपाल परसाथ मालवी की कॉलर परपल दी थी इस बात से भुजूर्ग के पत्रों ने इसका जबाब दिया तो डी जी एम के साथ कंपनी का इस्टाफ थाने पहुंच गया और सचिन पटेल की सिकायत पर पत्रों पत्रों ताथाने में मामला दर्जिक किया गया गोपाल परसाथ मालवी की पत्नी घीरवाई मालवी ने बताया कि करमचारियों से पुरे परिवार ने हाँच जोड़कर बिंती की थी कि फिलहाल उनका सीजन है लक्ष्मी जी की मूर्तियां बनाने का वेकाम कर रहे हैं उसमें रंगाई पताई होना है इसके लिए बिजली की आवसकता जादा है जैसे ही मूर्तियां बिग जाएंगी इसके बाद हम बिल जमा कर देंगे लेकिन कर्मचारियों ने एक न सुनी और रंगारी बताते हुए अचानक गोपाल परसाद मालवी की कालर पकल्डी इस बात से दोनों पत्र गुष्चा गए और धक्का मुक्की कर दी जबकि सचिन पटेल बोल रहे हैं कि मारपीट की है जो गलत है क्योंकि मारपीट नहीं हुई है और दूसरा यह कि यदि मारपीट होती तो कहीं चोट आती लेकिन एक भी चोट नहीं आई है जिससे इस पस्ट है कि मारपीट नहीं हुई है आज गाओं की महिलाएं थाने पहुची और महिलाओं ने अंकुर मिस्टरा के खिलाब मामला दर्जी करने की मांगी महिलाओं ने बताया कि करमचारी बत्तिनी जी करते हैं और दिना खटखटाय करमचारी घर में घुच जाते हैं पुरे परिवार के लोगों से बसूली करने वाले कर्मचारी पर बत्तमीजी करने का अरोप महिलाओं ने लगाया है। कर्मचारीयों की इसी हरकत का परिणाम है कि इतनी सारी महिलाओं आज पत्रोटासाने पहुची थी। अब इन ना साथ भी फिड़े के अगर आपने इसको सब्सक्राइक्शन नहीं दिया। सर्णों और भी गावाले आया सर्णों पहने देना प्रोटासाने आखिए। अब आपके यादू